हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है इस नई वीडियो में। बात करने वाले हैं आचरण प्रमाण पत्र, जिसको हम character certificate भी बोलते हैं, वो आप कैसे घर बैठे खुद से जो है ऑनलाइन बना सकते हैं। पूरी प्रक्रिया बताने वाला हूं। ऑनलाइन करने के बाद का process क्या होता है ये भी प्रक्रिया इसमें शामिल है। कैसे आप जो है सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकते हैं और कितने दिन बाद जो है आपका सर्टिफिकेट बन जाता है, पुलिस वेरिफिकेशन कैसे होती है, ये पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में कवर करने वाला हूं। तो वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला हूं सभी के लिए जो लोग अपना character certificate बनवाना चाहते हैं, किसी भी पर्पज के लिए अगर आप बनवा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम है दिलीप और आप देख रहे हैं DS helping forever YouTube channel. दोस्तों, character certificate जो है पहले ऑफलाइन माध्यम से बनता था, आपको जिला जाना पड़ता था और जाके जो है आप ऑफलाइन में अप्लाई करते थे, फिर पुलिस वेरिफिकेशन होता था आपके थाने में, फिर आपका जो है कैरेक्टर जाके कलेक्ट करना पड़ता था वहां से आपको अपने एसपी ऑफिस से। अब क्या है, इसको ऑनलाइन कर दिया गया है। सर्विस प्लस की वेबसाइट से जो है आप ऑनलाइन बना सकते हैं। ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। अब यहाँ पे आपको बनाने से पहले आपको जो एक यहाँ पे यूजर आईडी बनाना होगा, ठीक है। आप चाहे यहाँ से भी आवेदन दे सकते हैं बाहरी से, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा बाहरी से आवेदन न दें, आप जो है पहले यहाँ पे एक यूजर आईडी बनाएं। यहाँ पे आपको फ्रेंड सबसे पहले जो है खुद का पंजीकरण करना होगा, मतलब खुद एक रजिस्ट्रेशन आईडी पासवर्ड बनाना होगा। अगर आप साइबर कैफे वाले हैं तो आप जो है अपने ही नाम से एक बनाएं यूजर आईडी पासवर्ड क्रिएट करें, और आप जब मल्टीपल जितना चाहे उतना जो है आप सर्टिफिकेट को इश्यू कर सकते हैं। जाति, निवास, आय, कैरेक्टर, सारा चीज आप इश्यू कर सकते हैं जो भी यहाँ पे सर्विसेज आपको दी जा रही है। अगर आप एक यूजर हैं, एक आम नागरिक हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, खुद का पंजीकरण बना के आप उसे सुरक्षित रख सकते हैं। और जब भी कभी आपको फ्यूचर में जो है जाति, निवास, आय या कुछ भी बनाना हो तो आप बना सकते हैं, दूसरे किसी का भी आप बना सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। अब देखिए यहाँ पे जो है आपको सबसे पहले अपना नाम लिखना होता है, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, एक पासवर्ड आपको अपने हिसाब से रखना होता है, आठ से पंद्रह कैरेक्टर के बीच होनी चाहिए, एक कैप्चा भरना होता है और सबमिट करेंगे तो आपके जो है ओटीपी वेरीफाई होता है और आपका जो है एक बन जाता है यूजर आईडी पासवर्ड। तो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे यूजर आईडी पासवर्ड बनाया हुआ है, आप आईडी पासवर्ड बना लेंगे। अब आपको जब यूजर आईडी पासवर्ड बन जाता है तो यहाँ पे आपको लॉगिन करना होता है। लॉगिन करेंगे, इस तरह से लॉगिन के आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे आपको जो है अपना ईमेल आईडी और जो आपने पासवर्ड बनाया था वो आप यहाँ पे लिख के क्या करेंगे, लॉगिन हो जाएंगे। थोड़ा सा कभी कभी क्या होता है ना, साइट यहाँ पे स्लो हो जाती है। देखिए मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया ना, ये अभी लोडिंग ले रहा है, खुल रहा है, तो थोड़ा सा आपको कभी कभी साइट यहाँ पे स्लो देखने को मिलेगा। हम यहाँ पे जो है तीन चीज समझेंगे। पहला, ऑनलाइन कैसे करेंगे, फिर आप जो है ऑनलाइन करने के बाद जो इसका वेरिफिकेशन process होता है वो भी समझेंगे, और वेरिफिकेशन होने के बाद से सर्टिफिकेट को कैसे डाउनलोड करेंगे ये भी हम यहाँ पे समझेंगे। तो ये तीनों चीज हम यहाँ पे समझेंगे कि फाइनल आपका जो कितने दिनों में character certificate online के माध्यम से बन जाती है। तो वीडियो को फ्रेंड्स आप लास्ट तक बने रहिएगा और वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करिएगा और चलो पहली बार चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए हम यहाँ पे जो है कैप्चा भर के क्या करते हैं, लॉग इन कर लेते हैं।
जैसे आप लॉगिन होते हैं, यहाँ पे आपका डैशबोर्ड खुल जाता है। यहाँ पे आपको अप्लाई फॉर सर्विसेज जाना है, यहाँ पे view all available services click करना है। तो देखिए इस प्रकार से जो सभी सर्विसेज का नाम यहाँ पे शो हो जाते हैं। आप जो भी सर्विसेज यहाँ पे लेना चाहते हैं ले सकते हैं। यहाँ पे आपको क्या करना होगा, सर्च करना होगा जो भी आप बनाना चाह रहे हैं। तो हम यहाँ पे कैरेक्टर बना रहे हैं, तो यहाँ पे कैरेक्टर लिखेंगे सर्च बार में, तो यहाँ पे वो आ जाएगा कैरेक्टर इशुएंस ऑफ यहाँ पे character certificate. आप इस पर क्लिक करेंगे, जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका जो है फॉर्म खुल के आ जाता है और आप जो है फॉर्म को step by step भरेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे पूरी इंफॉर्मेशन मिलेगी, आप वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। अभी मैं आपको फॉर्म भर के दिखा रहा हूँ, फिर आपको मैं प्रिंट आउट निकालूंगा, फिर आपको कैसे डाउनलोड करना होता है और जब आप ऑनलाइन कर देंगे ना उसके बाद से जो है क्या process होती है, किस तरह से वेरिफिकेशन होता है कि आपका character certificate आपको बहुत ही आसानी तरीके से बन जाए, तो पूरा इन्फॉर्मेशन शेयर की जाएगी। अभी देखिए साइट यहाँ पे स्लो है तो यहाँ पे अभी धीरा देखने को मिल रहा है मेरे को, तो थोड़ा सा समय लगेगा, मैं वेट कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म खुल जाएगा, ये आपको भरना है अच्छे से। यहाँ पे सबसे पूछ रहा है कि आपका जेंडर क्या है, आप मेल या स्त्री क्या है, और यहाँ पे अभिवादन अगर आप लगाना चाहते हैं स्त्री या नहीं लगाना चाहते छोड़ भी सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है, हालांकि ये प्रिंट में नहीं आता है। अब यहाँ पे अपना जो है नाम लिखेंगे, जो भी आपका नाम है स्पेलिंग अच्छे से जो है क्या करेंगे फिल करेंगे। और देखिए यहाँ पे मैं स्पेस दे रहा हूँ तो उधर क्या हो रहा है, हिंदी में लिख दे रहा है, ठीक है ना। तो अपना नाम जो भी लिखेंगे यहाँ पे फादर्स नेम, मदर्स नेम, अगर कोई लेडीज है हस्बैंड नेम देना चाहते दे सकती हैं। फिर यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर लिखेंगे, यहाँ पे अपना ईमेल आईडी लिखेंगे, उसको यहाँ पे अपना राज्य बिहार रहेगा, जिला यहाँ पे देखिए सभी जिला का यहाँ पे नाम अब आ चुका है। तो आपको यहाँ पे जो है अपना जिला का नाम जो है चूज करना है। फिर यहाँ पे अनुमंडल चूज करना है कि आपका अनुमंडल कौन सा है, फिर अपना ब्लॉक का नाम चूज करेंगे, फिर यहाँ पे आपको अपना विलेज का नाम चूज कर ले, मतलब लिखना है यहाँ पे। फिर यहाँ पे गांव मोहल्ला का नाम, पोस्ट ऑफिस, डाकघर, थाना कौन सा पड़ता है आपका, अपना थाना का नाम लिखना है, वार्ड नंबर क्या आपके गांव का वार्ड नंबर अगर नहीं पता है तो छोड़ भी सकते हैं, मैंडेटरी नहीं है। फिर यहाँ पे आपको लोकेलिटी पूछ रहा है, आपका जो है किस प्रकार का लोकेलिटी है, जैसे कि ग्राम पंचायत है, नगर निगम है, नगर परिषद है या टाउन में रहते हैं आप, तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चूज करेंगे और यहाँ पे पिन कोड जरूर लिख देंगे, छह अंकों का होता है। फिर यहाँ पे अपना जो है ग्राम पंचायत चूज कर लेंगे कि कौन सा आपका जो है ग्राम पंचायत है। फिर अगर मान लीजिए ये सेम एड्रेस आपको जो है सेम सेम ऊपर जैसा ही एड्रेस आपको जो है परमानेंट में रहेगा तो आप इसको टिक करेंगे, सेम सेम यहाँ पे क्या होगा कि जो है कॉपी हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको जो है फिर से ये चीज चूज करना होगा कि आपका जो है किस प्रकार का लोकल बॉडी है, ग्राम पंचायत, नगर निकाय, नगर परिषद। उसके बाद यहाँ पे आपको जो एक सुंदर हाफ फोटो भी लगानी है, क्लियर होना चाहिए, फ्रेश होना चाहिए फोटो। फिर ये आपका प्रोफेशन पूछ रहा है कि आप क्या है, स्टूडेंट है, गवर्नमेंट सर्वेंट है, private sector, business, farmer, housewife या अदर, आप क्या है आप अपना यहाँ पे चूज करेंगे अकॉर्डिंग टू आपका प्रोफेशन। फिर यहाँ पे आवेदन का उद्देश्य, आप क्यों आवेदन दे रहे हैं, यहाँ पे कई सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि मान लीजिए विभिन्न सरकारी विभागों, नगर निकायों में संविदा ठेका पर काम या सरकारी सेवा से अस्थायी अनुबंधन के आधार पर नौकरी, सशस्त्र लाइसेंस लेना चाह रहे हैं, पासपोर्ट हेतु आवेदन भी होता है यहाँ पे, सार्वजनिक उपकरण से संबंधित किसी प्रकार का licence, petrol pump, gas agency इत्यादि के लाइसेंस आप लेना चाह रहे हैं, किसी प्रकार की सरकारी सहायता प्राप्त करने वाले एनजीओ या संस्था ऐसे व्यक्ति जो पदनाम होने के सरकारी सहायता कॉन्ट्रैक्ट दिए जाने का विचार करना हो, या बैंक अथवा सहकारी संस्थाओं के ऋण लेने के समक्ष आवश्यक सूचना दिया जाना, या कोई अन्य कार्य जिसके समक्ष प्राधिकार द्वारा पुलिस सत्यापन प्रतिवेदन का आवश्यक साझा समझा गया हो। तो आप इसमें से अगर आता है तो इसमें से चूज कर लेंगे, नहीं आता तो अन्य भी यहाँ पे चूज कर सकते हैं और आप स्पेसिफाई लिख सकते हैं कि मुझे क्या करना है। मान लीजिए जैसे कि आपको जो है Jobs के लिए मतलब आर्मी भर्ती में जाना है तो आर्मी भर्ती लिख सकते हैं, सीएसपी लेना है सीएसपी लिख सकते हैं, या आधार सेंटर लेना है, जो भी आप लेना चाह रहे हैं यहाँ पे क्या करेंगे मैनुअली जो है टाइप कर देंगे कि आपका उद्देश्य क्या है लेने का, ठीक है। अब यहाँ पे आपको जो है डोमिसाइल, अभी आप वर्तमान में जो है कहाँ पे रह रहे हैं अभी आप यहाँ पे बता सकते हैं। वर्तमान में यहाँ पे क्या करेंगे, अपना पूरा एड्रेस, पुलिस स्टेशन, पता कब, मतलब पिछले दो वर्षों का आपको वर्तमान पता के यहाँ पे जो है बताना है। फिर अगर मान लीजिए पिछला वर्ष का भी आप देना चाहते हैं तो यहाँ पे ऐड करके जो है आप बता सकते हैं। अब कैसे भरना समझ लीजिए। जैसे मान लीजिए पिछले दो साल का आपका विवरण देना है यहाँ पे, तो सबसे पहले जिला बताएंगे कौन से जिला में आप रह रहे हैं, फिर पुलिस स्टेशन यहाँ पे उसके अकॉर्डिंग आ जाएगा, तो पुलिस स्टेशन यहाँ पे जो है क्या करेंगे बता देंगे। फिर अपना पूरा एड्रेस लिखेंगे और यहाँ पे आपको बताना है कि आप कब से कब तक पिछले दो साल में रहे हैं, तो आपको दो साल का यहाँ पे ब्यौरा देना है। तो जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे दो हजार सत्रह से जो है, सॉरी उन्नीस से मैं यहाँ पे इक्कीस कर लेता हूँ, तो इस तरह से मैं क्या करूंगा जो है यहाँ पे मैं इक्कीस में भर लूंगा इस तरह से। देखिए हमें दो साल का हो गया, तो आप इस तरह से ब्यौरा अपना दे सकते हैं। और यहाँ पे ऑटोमेटिक आएगा अप्लाई टू the office, जो सुपरिटेंडेंट ऑफिस होते हैं, एसपी होते हैं डिस्ट्रिक्ट में, उनके आप अप्लाई कर रहे हैं, यहाँ पे ऑटोमेटिक आएगा, कैप्चा भरेंगे और यहाँ पे ड्राफ्ट में आपको पहले सेव करना है। जिसे फ्रेंड्स आप सेव ड्राफ्ट पर क्लिक करेंगे, आपका यहाँ पे ड्राफ्ट नंबर एक मिल जाता है और आपका रेफरेंस नंबर ये हो जाता है, आपको ओके करनी है। और एक बार यहाँ पे अच्छे से वेरीफाई कर लेनी है कि जो भी आपने जानकारी फिल करा है सब चीज सही कि नहीं। अगर कोई भी मिस्टेक होगा तो आप उसे सुधारेंगे, नहीं तो आप डायरेक्टली नीचे आएंगे। नीचे आने वाले फ्रेंड्स फिर से आपको इस कैप्चा को भरना है और उसके बाद आपको सबमिट करना है। सबमिट करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे इस तरह से आपको फिर से प्रीव्यू देखने को मिलेगा। अगर आप अभी लग रहा है कि कुछ एडिट करना चाहते हैं एडिट कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको देखिए अटैच एनेक्जर का ऑप्शन मिलेगा, तो आप इस पे क्लिक करेंगे अटैच एनेक्जर पे। तो यहाँ पे आपको दस्तावेज में देखिए कई सारे ऑप्शन मिल जाते हैं आपको, जैसे पहचान पत्र, Aadhaar card, driving licence, PAN card, passport. इसमें से कोई भी आपके पास जो है ना कुछ भी आप चूज करके जो है उस डॉक्यूमेंट्स को अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं जो है आधार कार्ड चूज कर रहा हूँ। आधार कार्ड यहाँ पे डिजी लॉकर से भी आप अटैच कर सकते हैं या स्कैन करके रखें उसके भी आप यहाँ से अपलोड कर लेंगे। अपलोड करने के बाद से यहाँ पे आप जो है सेव एनेक्जर पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स चूज करते हैं, यहाँ पे आपका फाइल आ जाता है, उसके बाद आपको सेव एनेक्जर पे क्लिक कर देना होता है। क्लिक करते हैं यहाँ पे जो है आपका फॉर्म आगे बढ़ जाता है। डॉक्यूमेंट्स अपलोड करते हैं, यहाँ पे आपका दस्तावेज दिखाया जाता है। इस तरह से आधार कार्ड आपने अपलोड करा है, उसके बाद यहाँ पे आपको फाइनल सबमिट कर देनी है। सबमिट करते ही फ्रेंड्स आपको जो है पावती रसीद मिल जाता है। तो मैंने यहाँ पे सबमिट कर दिया है। तो फ्रेंड्स कुछ इस प्रकार से आपको जो है पावती प्रिंट मिल जाता है रसीद के तौर पे। आप इसे प्रिंट आउट करके अपने पास सुरक्षित रख लेंगे। और यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ भी कि आपको जो है तेईस तारीख को मिल जाएगा, मतलब इसका जो है सर्टिफिकेट ऑनलाइन ही आप डाउनलोड कर सकते हैं। और लिखा गया है कि चौदह दिन का कार्य दिवस के अंदर आपको जो ये बना के आपके इसी पोर्टल पे अपलोड कर दिया जाएगा, तो आप लॉगिन करके डाउनलोड कर सकते हैं। अब हम वेट करते हैं यहाँ पे चौदह दिन बनने का और देखते हैं इसका क्या process है, क्या थाना से कॉल आता है या हमें कहाँ कहाँ जाना होता है इसके बनवाने के लिए। तो हम आपको यहीं पे वेट करते हैं और देखते हैं कि मेरा क्या process से यहाँ पे character certificate बनता है। अभी हम मिलते हैं आपको चौदह दिन बाद।
तो फ्रेंड्स चौदह दिन बाद हम यहाँ पे जो है कैसे बनवाए, मतलब क्या क्या करना पड़ा ये समझिए। देखिए हमने आवेदन कर दिया, सबसे पहले आपको मैंने बताया उसी तरह से मैंने आवेदन किया। उसके बाद से चौदह दिन के अंदर में जो है मेरे पुलिस स्टेशन से जो मेरा थाना है, नियरेस्ट थाना जो मेरा थाना पड़ता है, वहाँ से कॉल आता है कि आपने character certificate के लिए आवेदन किया है, आप आइए थाना में मिलिए। तो हम जाते हैं वहाँ पे और वहाँ पे एक सब इंस्पेक्टर होते हैं, वो हमसे कुछ पूछते हैं कि आप क्यों जो है ये बनवा रहे हैं, आप कहाँ रहते हैं, और आपका जो चौकीदार होता है, जो आपके हर एक गांव में चौकीदार होते हैं, वो लोग आपसे जो है बोलेंगे कि उनके थ्रू आप हमसे बात कराइए। तो उस तरह से आपको क्या करना है, इंक्वायरी करवा देना है, एक तरह से आपको जो है वेरिफिकेशन करवा देना है कि आप जो है character certificate के अप्लाई किए हैं और आपका कैरेक्टर बिल्कुल सही है, आपके पास कोई केस वगैरह नहीं है। ये चीज़ आपको अपने थाने से करवानी है, कॉल आने के बाद ही करना है। जिससे आप ये चीज़ कर देंगे, इसके बाद से तुरंत जो है आपका फाइल फिर से जो है एसपी के पास पहुंच जाता है। और एसपी जो है क्या करता है, वहाँ के एसपी के जो कंप्यूटर ऑपरेटर होते हैं वहाँ पे, वो लोग जो है आपका character certificate बना के और आपको जो है अपलोड कर देते हैं इसी वेबसाइट पे, जहाँ से आप यहीं से जो है ऑनलाइन इसे डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए फ्रेंड्स बहुत ही आसान है, आप लॉगिन करके भी डाउनलोड कर सकते हैं या स्टेटस आवेदन की स्थिति देखे पे भी क्लिक करके जो है अपना एप्लीकेशन नंबर डाल के और आवेदन की स्थिति पर क्लिक करेंगे तो वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप जो है आसानी से character certificate बनवा सकते हैं। अगर आपका चौदह दिन से ज़्यादा हो जाता है, पुलिस वेरिफिकेशन भी नहीं आता है, तो उस केस में आपको अपने एसपी ऑफिस जाके कांटेक्ट करना होगा और बोलना होगा कि मेरा character certificate कहाँ अटक गया है। देखिए बिहार सरकार जो है काफ़ी सारे काम दे देती है ऑपरेटर को, और जिसकी वजह से आपका फाइल जो है पेंडिंग हो जाता है। तो उस केस में आपको जाना पड़ेगा एसपी ऑफिस, तब जाके आपके बनेगा, वरना आप जो है घर से भी बनवा सकते हैं।